Hello students, welcome back to my channel. अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। और आज के वीडियो में हम पढ़ेंगे UGC NET textile and fashion design topic. ये TextilesAndClothing का एक टॉपिक है और इस टॉपिक की ये Class 7 है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। पहला जो टॉपिक है हमारा वो है ScreenPrinting. ScreenPrinting क्या होती है? ScreenPrinting is the method of applying colour. इसमें क्या होता है, हम कलर को अप्लाई करते हैं, डिज़ाइन को अप्लाई करते हैं and it is done either by hand और by photographic method. ScreenPrinting आप या तो हाथों से कर सकते हो या फिर फोटोग्राफिक मेथड से आप कर सकते हो इसको। The fabric to be printed, जिस फैब्रिक को आपने प्रिंट करना होता है उसको आप स्प्रेड कर देते हो, फैला देते हो एक लंबे टेबल पे and screen is prepared. Screen को प्रिपेयर किया जाता है हर एक कलर के डिज़ाइन के लिए। लाइक like आपके डिज़ाइन में बहुत सारे कलर्स हैं तो हर एक डिज़ाइन के लिए एक अलग स्क्रीन बनाई जाती है। At the time when this procedure was developed silk was used. और जब इस प्रोसीजर को डेवलप किया जाता है तो सिल्क मेनली जो कपड़ा है वो यूज़ किया जाता है ScreenPrinting के लिए। A lacquer matting closes all areas of design except the area on which one of the color of the design is to be printed. इसमें क्या होता है, सारे एरियाज़ को हम क्लोज कर देते हैं, कुछ बिछा देते हैं लाइक कपड़ा या चादर, और उस एरिया को ही ओपन रखते हैं जहाँ पे हमने डिज़ाइन को प्रिंट करना होता है। Example, if a red rose with green leaf आपने प्रिंट करनी है तो one screen is to be made that closes off all, मतलब एक स्क्रीन आपको बनानी पड़ेगी जहाँ पे सारी चीज़ें बंद होंगी, ठीक है। बट रेड रोज़ एरिया और जो दूसरा एरिया है ग्रीन लीफ का वो बनाना होगा आपको, एंड डिज़ाइन फिर ट्रांसफॉर्म हो जाएगा स्क्रीन से, या तो फोटोकेमिकल प्रोसेस के द्वारा डिज़ाइन ट्रांसफ़र होगा स्क्रीन से फैब्रिक में, in which the design for each colour is made separately. हम ग्रीन लीफी लीफ भी बनाएंगे और साथ में रोज़ भी हम अलग स्क्रीन पे बनाएंगे एंड उसको हम फिर प्रिंट कर देते हैं हमारे कपड़े पे। Thus screen is coated with photo sensitive material. जो स्क्रीन होती है उसको कोट किया जाता है फोटो सेंसिटिव मटेरियल से। That will have to close the die, जो डाई को क्लोज कर देती है। The screen has contact with the photographic plate. पीछे जो स्क्रीन होती है, स्क्रीन के जो पीछे का पार्ट होता है बिहाइंड, वो फोटोग्राफिक प्लेट से कांटेक्ट में होता है, which the screen has to be place, जहाँ पे आपने स्क्रीन को प्लेस करना होता है। एक्सपोज्ड एरिया जो होता है स्क्रीन का वो केमिकली बदलता रहता है, सो दैट केमिकली वो चेंज हो जाता है, so that they can be wash, आप उसको वॉश आउट कर सकते हो। एंड जो अनएक्सपोज्ड एरिया होता है वो ओपेक ट्रांसपेरेंट ही रहते हैं, मतलब ट्रांसपेरेंट भी नहीं हम इसको बोलेंगे, वो मतलब खाली रहता है एरिया, वहाँ पे कोई कलर नहीं आता है। ओपेक एरियाज आर फर्दर, फिर हम उसको जो लैक्वर की लेयर होती है उससे वापस से रीइंफोर्स कर सकते हैं। जो प्रिंटर होता है, the printer takes the screen, वो स्क्रीन को लेता है which is mounted on frame, जो एक फ्रेम पे बनी हुई होती है, and place it in correct position पे उस वो जो प्रिंटर होता है स्क्रीन को रख देता है जब मशीन से ही होता है तो above all the against fabric. जो डाई है is coated on back of the screen, जो स्क्रीन का बैक साइड एरिया होता है वहाँ पे जो डाई होती है वो कोटेड होती है बाय स्क्वीज करके, जो भी हमारे पास स्पॉन्ज अवेलेबल होता है उससे, which is made to run across the screen, जो स्क्रीन के ऊपर पूरा फैला दी जाती है डाई। थ्रू ओपन एरियाज जो होते हैं स्क्रीन के ऑन टू द फैब्रिक, वहाँ से जो कलर होता है वो फैब्रिक में चला जाता है। To colour the next session of fabric the screen is further moved along the fabric के साथ में स्क्रीन भी मूव करती रहती है जैसे जैसे डिज़ाइन बढ़ता रहता है। सो, अब पहले मैं आपको ScreenPrinting की पूरी पिक्चर्स दिखा देती हूँ। पहले यहाँ पे आप देख लीजिए, यहाँ पे आपके पास है जो मशीन ScreenPrinting होती है वो ये प्रिंटर है, और प्रिंटर जो ये स्क्रीन होती है इसको फैब्रिक के ऊपर लेकर के जाता है एंड जहाँ हमने प्रिंटिंग करनी होती है वहाँ पे ये नीचे प्रेस कर देता है एंड कलर जो है वो नीचे फैब्रिक पे आ जाता है, वो डिज़ाइन आ जाता है। उसके बाद मैं आपको हैंड प्रिंटिंग दिखाती हूँ। देखिए कुछ हैंड से की हुई प्रिंटिंग है। यहाँ पे क्या होता है, ये स्क्रीन है, ठीक है, उसके ऊपर डिज़ाइन बनाया हुआ है, उसके ऊपर कलर लगाते हैं और वो जो कलर होता है उसको फैलाने के लिए कुछ इस तरीके की पाइप यूज़ करते हैं जिससे कलर फैल जाता है। मतलब स्क्रीन के ऊपर एक आ, क्या कहते हैं, दबाव दिया जाता है जिससे कि जो कलर होता है वो आपके फैब्रिक पे आ जाए। तो ये फैब्रिक पे कलर आ जाता है नीचे, और जहाँ पे आपने ये जैसे येलो कलर आ रहा है यहाँ पे, राइट, तो जहाँ पे आपने ये जो फैब्रिक है ये ऑरेंज शेड का है, तो यहाँ पे क्या होगा कि आपने सिर्फ येलो कलर देना है, तो जो ऑरेंज शेड एरिया है वहाँ पे वेकेंट रहते हैं, ओपेक रहता है, जो स्क्रीन होती है उसके ऊपर जो डिज़ाइन होता है जिससे कि येलो कलर जो है वो वहाँ नहीं जाएगा, वो सिर्फ उस एरिया पे जाता है जहाँ पे आपने इसको प्रिंट करना होता है। सो, अब हम बात करेंगे StencilPrinting के बारे में। StencilPrinting या stencil printing is one of the resist process है ये टेक्सटाइल डिज़ाइन का। Resist in this case being the stencil itself, जो स्टेंसिल है वो खुद ही यहाँ पे एक रेजिस्ट है जो कि रोकता है पेंट को स्प्रेड होने से बियॉन्ड द मार्जिन। जो मार्जिन लाइन होती है उसके बाहर ये कलर नहीं जाने देता of the cutout pattern. Stencil can be made out of heavy wax paper से आप इसको बना सकते हैं, कार्डबोर्ड से बना सकते हैं या फिर मेटल से बना सकते हैं।
मेटल स्टेंसिल्स जो होते हैं वो ज़्यादा ड्यूरेबल होते हैं and are use for commercial work के लिए हम इसको यूज़ करते हैं। स्टेंसिल पेपर को आप परचेज भी कर सकते हो या फिर आप उसको घर पे भी बना सकते हो। Make to make it heavy wrapping paper आप यूज़ कर सकते हो for heavy stencils and light weight paper हम यूज़ कर सकते हैं फिन स्टेंसिल के लिए to do the waxing place. अगर आपको वैक्सिंग का काम करना है तो आप फिन स्टेंसिल्स बना सकते हैं लाइट वेट पेपर से। The paper to be waxed on thick pad of newspaper और ऑन इनकमिंग बोर्ड पे भी ये बन सकता है। स्प्रिंकल करना होता है हमें जो स्मॉल पीसेस होते हैं पैराफिन वैक्स के उनको सरफेस के ऊपर एंड फिर उसे कवर कर लेना होता है with another sheet of paper से एंड उसको मॉडरेटली रन करना होता है उसके ऊपर एक हॉट आयरन प्रेस को। ओवरऑल उस पर हम प्रेस फैला देते हैं, सेपरेट करते हैं फिर हम दो टॉप शीट्स को। तो ये क्या करता है कि आपको टू शीट्स प्रोवाइड करा देता है स्टेंसिल पेपर की। आपको इस प्रोसेस को रिपीट करना होता है अगर आपको ज़्यादा ज़रूरत है तो, if more was in needed. When the paint is applied, जब पेंट अप्लाइड होता है to inside of the cut out, cut out के अंदर, ओपनिंग के अंदर, तो जो स्टेंसिल है उसको पॉजिटिव स्टेंसिल कहा जाता है। अब हम स्टेंसिल की पिक्चर्स देख लेते हैं। सो, ये देखिए यहाँ पे पेपर को यूज़ करके स्टेंसिल बनाया हुआ है। अब ये क्या होता है, यहाँ पे जब हम स्टेंसिल को अपने फैब्रिक के ऊपर रखते हैं तो हम ऊपर से कलर फैलाते हैं, तो जो कलर हम फैलाते हैं वो अंदर अंदर डिज़ाइन के चला जाता है, जहाँ पे कटिंग हुई हुई है वहीं पे जाता है, उसके बाहर नहीं वो फैलता है। और स्टेंसिल के एग्जाम्पल्स हम देख लेते हैं। ये देखिए कुछ इस तरीके का स्टेंसिल बनाया हुआ है, ये मिकी मिनी माउस का स्टेंसिल बनाया हुआ है। तो कुछ अगर हम इस स्टेंसिल को फैब्रिक के ऊपर रखेंगे और ऊपर से कलर फैला देंगे, कलर स्प्रेड कर देंगे, डाई कलर, तो जो डिज़ाइन होता है वो हमारा फैब्रिक पे प्रिंट हो जाता है। तो ये कुछ StencilPrinting भी आप इसको बोल सकते हैं। तो ये देखिए ये अनदर एग्जाम्पल है स्टेंसिल का। सो, अब हम आगे बढ़ते हैं एम्ब्रॉयडरी। एम्ब्रॉयडरी के बारे में तो आपको पता ही होगा, सूटों पे होती है एम्ब्रॉयडरी, साड़ीज़ में भी होती है और शॉल पे भी होती है, स्वेटर्स पे भी होती है। तो एम्ब्रॉयडरी क्यों की जाती है? क्योंकि एम्ब्रॉयडरी एक डेकोरेशन का पार्ट है। एम्ब्रॉयडरी एक डेकोरेशन होती है टेक्सटाइल फैब्रिक्स की एंड ओकेजनली लेदर पे भी की जाती है ये एंड दूसरे मटेरियल्स पे भी की जाती है। निडल को यूज़ करके, थ्रेड को यूज़ करके और कई बार फाइन वायर को यूज़ करके। लाइक अदर क्राफ्ट्स जो एम्ब्रॉयडरी होती है प्रोबेबली उसका जो ओरिजिन होता है, its origin in the daily needs of people. People की जो डेली नीड्स होती हैं उसमें भी इसका ओरिजिन है। सो डिफरेंट स्टाइल जो होता है एम्ब्रॉयडरी का वो डिपेंड करता है कि किस तरीके का मटेरियल आपके पास अवेलेबल है एंड आपका क्या लोकल कल्चर है, have involve in different parts of the world. क्योंकि हर एक जो डिफरेंट पार्ट है वर्ल्ड का, वहाँ पे हर एक पार्ट में अलग तरीके की आर्ट है, अलग तरीके की कला है, अलग तरीके की एम्ब्रॉयडरी की जाती है। सो पेंटिंग एंड जो क्योरिंग है इजिप्ट की, वो इंडिकेट करती हैं कि जो गारमेंट्स है वो एम्ब्रॉयडर्ड किए जा रहे हैं, उन पर पहले से ही एम्ब्रॉयडरी की जा रही है बहुत टाइम पुरान पुराने टाइम से।
सो टॉम पेंटिंग्स जो हैं वो शो करती हैं कि जो clothes, pouch, covers, hangings, pens etcetera पहले टाइम से ही डेकोरेट किए जा रहे हैं। Embroidery is thought to have been practice in China by 1000 BC. 1000 BC से चाइना में एम्ब्रॉयडरी की जा रही है। इंडियन एम्ब्रॉयडरी की भी एक बहुत ही लॉन्ग हिस्ट्री है। In many parts of India tradition जो है पीजेंट एम्ब्रॉयडरी का flourish, specially notable are the embroideries of Kutch. Basically Kutch की, काठियावाड़ की, phulkari, कसूती एक्सेट्रा ये एम्ब्रॉयडरीज बहुत ज़्यादा फेमस हैं। गोल्ड एंड सिल्वर एम्ब्रॉयडरी भी वाइडली यूज़ होती हैं through out India ceremonial purposes के लिए एंड कॉम्बिनेशन में भी यूज़ होती हैं with wide variety of materials को यूज़ करके, स्पेशली वेलवेट, ऑब्टेनिंग बहुत ही रिच इफेक्ट इसका आता है। KasutiEmbroidery मेन फीचर्स जो हैं KasutiEmbroidery के क्या हैं, सबसे पहले हम KasutiEmbroidery से शुरू करेंगे। तो KasutiEmbroidery जो है वो कर्नाटका की फेमस एम्ब्रॉयडरी है, कर्नाटक की। It is very much like the embroidery of Austria की एम्ब्रॉयडरी से ये काफ़ी सिमिलर है, हंगरी एंड स्पेन की एम्ब्रॉयडरी से भी ये काफ़ी सिमिलर है। जो आर्ट है KasutiEmbroidery की वो बहुत ज़्यादा फेमस है बहुत सारे प्लेसेस में, जैसे कि बीजापुर डिस्ट्रिक्ट, धारवाड़ डिस्ट्रिक्ट, बेल्जियम, बेलगम, उसके बाद Miraj, so and Jamkhandi. Kasuti has not developed into a cottage industry में इसको नहीं बदला गया, बट ये एक हैंडीक्राफ्ट टाइप ऑफ इंडस्ट्री में ही है, मतलब ये हाथ का ही काम होता है, तो ये घर में भी लोग करते हैं। पास टाइम के रूप में भी है ये वुमेंस के लिए। जो ये एम्ब्रॉयडरी है वो वुमेन के द्वारा प्रिपेयर की जाती है उनके पर्सनल यूज़ के लिए। अब नेक्स्ट जो है वो है गवंती। It is a line and back stitch है ये, या फिर डबल रनिंग स्टिच भी आप इसको बोल सकते हैं। This name is derive from Gorti से ये डिराइव हुआ है, जिसका मतलब होता है not in Kannada language. And जो पैटर्न्स हैं हेयर आर मोस्टली ज्योमेट्रिकल होते हैं यहाँ पे, and since these are worked in ये वर्टिकल, हॉरिजॉन्टल और डायगोनल डायरेक्शंस में इसमें काम किया जाता है। आप पिक देख लीजिए KasutiEmbroidery और गवंती की। ये KasutiEmbroidery है एंड गवंती की मैं आपको दिखा देती हूँ। गवंती की कुछ इस तरीके से है, जो रनिंग स्टिच या डबल्स रनिंग स्टिच भी आप जिससे कह सकते हैं इसमें यूज़ होती है। सो, अब हम आगे बढ़ते हैं मुर्गी, ठीक है। ये भी एक एम्ब्रॉयडरी होती है। It appears like the step of ladder, जैसे कि सीढ़ी होती है ना, सीढ़ी के स्टेप्स होते हैं, वैसे ही ये जो एम्ब्रॉयडरी है ये लेडर के स्टेप्स के जैसे दिखती है।
एज द स्टिचेस, क्योंकि इसके अंदर जो स्टिचेस होते हैं वो जिग जैग रनिंग स्टिच के रूप में जाते हैं and it is similar to गवंती। ये गवंती के बिल्कुल सिमिलर होती है सिंस बोथ आर नीट, बहुत ही ये नीट होती हैं with the design on the wrong, चाहे रॉन्ग साइड मतलब चाहे उल्टी साइड पे इस पर डिज़ाइन हो या सीधी साइड पे डिज़ाइन हो, एक जैसा ही दिखाई पड़ता है। जो स्टिचेस होते हैं वो रेगुलर होते हैं, यूनिफॉर्म होते हैं लेंथ में, एंड जो डिस्टेंस होता है दो स्टिचेस के बीच में वो सेम ही रहता है। उसके बाद में नेगी की बात कर लेते हैं तो ये भी एक तरीके की कसूती के अंदर ही एम्ब्रॉयडरी आती है। इट इज़ ऑर्डिनरी, ये रनिंग स्टिच होती है या फिर डार्निंग स्टिच भी इसको कहते हैं। It has the overall effect of a woven design. इसका जो ओवरऑल इफेक्ट होता है वो एक वुवन डिज़ाइन के तरह होता है। जो स्टिच होती है इज़ यूज फॉर लार्जर, बहुत लार्ज डिज़ाइन के लिए स्टिच को यूज़ किया जाता है। बाय वेरिंग द स्टिच, इसमें स्टिचेस में वेरिएशन लाए जाते हैं अकॉर्डिंग टू द सरफेस। इसमें क्या होता है, इसमें जो आपके डिज़ाइंस होते हैं ना, इसके अंदर बेसिकली लार्ज डिज़ाइन के लिए स्टिच यूज़ होता है और जो स्टिचेस होते हैं उनमें बहुत ज़्यादा वेरिएशन लाए जा सकते हैं और इनमें जो वेरिएशन लाए जाते हैं वो डिपेंड करता है कि क्या कैसे सरफेस को आपने कवर करना है थ्रेड के साथ में, कितना आपका सरफेस है जो आपको कवर करना है डिज़ाइन से। जो डिज़ाइन है जो क्रिएट होते हैं रिसेंबल्स वो वुवन पैटर्न, जैसे कि हम स्वेटर पे कोई डिज़ाइन बनाते हैं ना, वैसा ही सिमिलर दिखाई पड़ता है जो नेगी का डिज़ाइन होता है। बेसिकली ये अलग अलग तरीके के एम्ब्रॉयडरीज़ हैं जो कि कसूती के अंदर ही आते हैं, जो बेसिकली इसमें जो पैटर्न है वो, वो सिमिलर ही रहता है सब में, जो कि मैंने आपको पिक्स दिखाई थी। सब आप सर्च करोगे ना तो आपको ज़्यादातर ये सिमिलर लगेगा, नेगी भी, मेंथी भी, और साथ में जो हमने अभी पढ़ी मुर्गी, गवंती, कसूती, ये सारी की सारी जो एम्ब्रॉयडरीज़ हैं ये देखने में बिल्कुल सिमिलर लगती हैं। सो बेसिकली इसमें क्या है, जो डिज़ाइन है वो वुवन फैब्रिक जैसा ही सिमिलर होता है। यहाँ पे जो इसका रॉन्ग साइड होता है और जो राइट साइड होता है वो आइडेंटिकल होते हैं। अब मेंथी की बात कर लें तो ये ऑर्डिनरी एक क्रॉस स्टिच होता है। इसके अंदर बस जो स्टिचेस होते हैं ना उनका डिज़ाइन बदलता चला जाता है। बेसिकली ये लगते सिमिलर ही हैं। सो, ये बेसिकली इसमें क्या होता है, इसमें क्रॉस स्टिच यूज़ होता है, ऑर्डिनरी क्रॉस स्टिच इसमें होता है। This name seems to have been derive from the word fenugreek. ये फेन्यूग्रीक वर्ड से आया है, फेन्यूग्रीक सीड वर्ड से इन कन्नड़ लैंग्वेज। मेंथी जो है जनरली इसकी बहुत ज़्यादा एक हैवी अपीयरेंस होती है and large amount of thread इसको बनाने के लिए हमें चाहिए होता है, बहुत सारा थ्रेड हमें इसमें चाहिए होता है। And it is mostly commonly जो ये यूज़ होता है, ये जो बैकग्राउंड एरियाज़ होते हैं ना डिज़ाइन के, उसको कवर करने के लिए यूज़ होता है। Phulkari, Phulkari एक अलग एम्ब्रॉयडरी है, ये कन्नड़ की फेमस एम्ब्रॉयडरी नहीं है, ये पंजाब की फेमस एम्ब्रॉयडरी है, तो ये एम्ब्रॉयडरी अलग हो जाएगी। तो it is peculiar to Punjab. Phulkari literally means flower, क्राफ्ट। जो फ्लावर का क्राफ्ट होता है, बेसिकली phulkari का मतलब ही फ्लावर क्राफ्ट होता है, फूलों का वर्क किया हुआ, ठीक है। बाग, बाग यहाँ पे इसको बाग भी कहा जाता है कई जगह पे, जहाँ पे बाग का मतलब है गार्डन। एंड जो टर्म phulkari है कॉमनली ईस्ट पंजाब अमृतसर में ये यूज़ होती है। एंड जो टर्म बाग है वो सिमिलर है शॉल्स के लिए वेस्ट पंजाब में यूज़ होता है। जो मोटिव्स होते हैं इसके वो हॉरिजॉन्टल, वर्टिकल, डायगोनल स्टिचेस होते हैं यहाँ पे, जो कि जियोमेट्रिकल पैटर्न भी इसमें बनाए जाते हैं phulkari डिज़ाइन में। वाइल जो बाग होता है ना, जो गार्डन वर्ड है, हैज़ एन ओवरऑल इसमें प्रॉपरली जियोमेट्रिकल फ्लोरल पैटर्न होता है, as the name itself implies, जैसा कि नेम खुद ही बता रहा है। तो जो डिज़ाइन होते हैं नेसेसरली इसमें जियोमेट्रिकल पैटर्न होता है, since it is done by counting the threads. और जो phulkari की जाती है, जो बाग बनाया जाता है, बेसिकली इसमें क्या होता है, इसमें हर एक थ्रेड को काउंट करके ही एम्ब्रॉयडरी की जाती है। अब मैं आपको phulkari के पिक दिखा देती हूँ। सो, सबसे पहले हम phulkari देख लेते हैं। phulkari में कुछ इस तरीके के डिज़ाइन होते हैं, इसमें फ्लोरल वर्क होता है, फ्लोरल डिज़ाइन होता है और साथ में इसमें जियोमेट्रिकल पैटर्न भी आ जाता है। नेक्स्ट हम देख लेते हैं phulkari का दुपट्टा है, आप देख सकते हैं। उसके बाद हम बाग की पिक्चर भी देख लेते हैं। इसमें बाग में प्रॉपर जियोमेट्रिकल डिज़ाइन होता है, जैसे कि हमने बात की तो ये बाग का डिज़ाइन है, ये शॉल पे किया जाता है, चुन्नियों पे किया जाता है, ये भी बाग का ही डिज़ाइन है। आप देख सकते हैं प्रॉपर जियोमेट्रिकल डिज़ाइन है यहाँ पे। सो, अब हम आगे बढ़ते हैं। There are many types of phulkari. Phulkari भी बहुत तरीके की होती हैं, जो मोटिव्स होते हैं, जो डिज़ाइंस होते हैं, वो प्लेस टू प्लेस, मतलब लाइक वेस्ट पंजाब पंजाब हो गया या फिर अमृतसर हो गया, वहाँ पे अलग अलग तरीके से प्लेस के अकॉर्डिंग phulkari के पैटर्न्स में चेंज आ जाता है। जो चॉप है, सुबर है, वह वेडिंग, ये वेडिंग फुलकारीज होती हैं एंड ये प्रेजेंट की जाती हैं, दुल्हन को दी जाती हैं, उनके मैटरनल रिलेशन, उनके जो मदर साइड के रिलेशंस हैं, फैमिली मेम्बर्स हैं, उनके द्वारा दी जाती है मैरिज सेरेमनी के टाइम पे। सो नेक्स्ट पॉइंट है कि जो प्लेन रेड या डार्क रेड खद्दर शॉल होती है उसको सल्लू भी कहा जाता है and was used for daily household wear, और वो रोज़ाना दिनचर्या में पहनने के लिए यूज़ की जाती है। उसके बाद है तिल पत्रा शॉल्स जो होती हैं, इनमें बहुत ही कम एम्ब्रॉयडरी होती है एंड ये इन्फीरियर क्वालिटी खद्दर की बनी हुई होती हैं। एंड ये जो होती हैं, these have only a sprinkling of a few loose far apart stitches होते हैं यहाँ पे, मतलब यहाँ पे दूर दूर फार अपार्ट होगा ये, यहाँ पे दूर दूर स्टिचेस होते हैं, स्प्रिंकल, जैसे हम चीज़ कोई चीज़ स्प्रिंकल कर देते हैं ना, वैसा ही यहाँ पे डिज़ाइन होता है ऑन द फील्ड या फिर पल्लू।
It was a traditional, ये एक ट्रेडिशनल कॉस्ट्यूम है टू गिव सर्वेंट्स प्रेजेंट। ये सर्वेंट को प्रेजेंट के रूप में, मतलब उपहार के रूप में दिया जाता है जब किसी के घर में शादी होती है या फिर किसी दूसरे ओकेजन्स पे जो उनके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं। जो तिलपत्रा शॉल्स होती हैं वो यूज़ होती हैं टू पर्पस के लिए। Tilpatra literally means for two purpose. Tilpatra, Tilpatra का मतलब है डोटेड विद तिल सीड डिज़ाइन। इसमें अंदर डोटेड डिज़ाइन होता है जैसे कि तिल का डिज़ाइन हो। फिर है कि जो नीलक होता है इज़ वर्कड ऑन नीलक ब्लैक कपड़े पे किया जाता है एंड मेनली ब्लू खद्दर पे किया जाता है। येलो एंड क्रिमोन रेड पॉट के साथ में जो नीलक है वो प्रिटी phulkari शॉल होती है एंड बहुत अट्रैक्टिव लगती है। ये पॉपुलर है अमंग जो पीज एंड वुमेन होती हैं उनके बीच में ये जो नीलक शॉल होती है बहुत ज़्यादा पॉपुलर होती है। सो, अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना ना भूलिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा एंड बेल नोटिफिकेशन को दबाना ना भूलिएगा।